आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप व्हाट्सएप पर आईडी बना रहे हैं या फिर व्हाट्सएप पर लॉगिन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका व्हाट्सएप पर ओटीपी नहीं आ रहा है, यानी कि व्हाट्सएप पर कोड नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, उसके बाद आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन, ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ चुके हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा व्हाट्सएप को, व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आप फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए और यहाँ पर स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके करिए। ये डेटा क्लियर करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। उसके बाद बैक आएंगे। अब यहाँ पर इतनी सेटिंग्स करने के बाद फिर से बैक आइए, बट यहाँ पर आपको एक बार व्हाट्सएप की परमिशंस को ज़रूर से चेक करना होगा। अगर परमिशन अलाउ नहीं होंगी तो सारी परमिशन पे क्लिक करके अलाउ पे क्लिक करके सारी परमिशंस को इस टाइप से अलाउ करिए। तो इस तरह से सारी परमिशन को अलाउ करेंगे। उसके बाद बैक आइए, उसके बाद फिर से बैक आइए और यहाँ पर आपको मिलेगा मैसेजेस। अगर नहीं मिलेगा तो ऊपर सर्च पे क्लिक करके सर्च कर लेंगे मैसेजेस। मैसेजेस पे क्लिक करिए, नीचे फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए, ओके करिए, स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके करिए। यहाँ पर सेम ऐप परमिशन पे क्लिक करेंगे। अगर कोई परमिशन ऐसी है जो कि चालू नहीं है तो आप यहाँ पर सारी परमिशंस को चालू करिए। तो इस टाइप से सारी परमिशंस को चालू कर लेंगे, जैसे कि व्हाट्सएप की परमिशन को चालू किया है और फ़ोन और एसएमएस की परमिशन को ज़रूर से चालू करेंगे। अब उसके बाद बैक आइए। अब सेटिंग्स में ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एडिशनल सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डेट एंड टाइम, इस पे क्लिक करिए। अगर आपका सेट ऑटोमेटिकली चालू नहीं है तो सेट टाइम ऑटोमेटिकली को चालू करेंगे। उसके बाद फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और फिर से ट्राई करिए। तो जैसे कि हम फिर से ट्राई कर लेंगे, तो एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे। फ़ोन नंबर एंटर करके नेक्स्ट पे क्लिक करिए। तो अब जैसा कि आप देख सकते हैं ओटीपी सेंड हो चुका है और हमारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है, ओटीपी आ चुका है। तो इस टाइप से Whatsapp otp problem को ठीक करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।